दोस्तों welcome to YouTube channel. HDFC ने millennia credit card को रीलॉन्च कर दिया दोस्तों। उसका पूरा कैशबैक एंड ऑफर चेंज कर दी गई है। मतलब आपको जो पहले कैशबैक मिलता था उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको बेनिफिट अब देखने को मिलेगा। ये मिलेनिया कार्ड एक नवंबर से चेंज हो जाएगा। इसके बेनिफिट जब ओल्ड कार्ड मिलेनिया के बेनिफिट से कंपेयर करते हैं तो इसका फाइव परसेंट और two point five percent cashback category बात करें तो पहले मिलेनिया कार्ड में आप स्मार्ट बाई और पेज ऐप पर अगर आप ट्रांजेक्शन करते थे तो आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलता था, पर उस पर भी क्राइटेरिया था कि मिनिमम टू थाउजेंड का ट्रांजेक्शन होना चाहिए, तभी जाकर आपको कैशबैक मिलेगा, नहीं तो थोड़ा भी कम हुआ तो एक रुपया भी आपको कैशबैक नहीं मिलता था। इसके एक महीने में मैक्सिमम आपको सेवन फिफ्टी रुपीज़ तक का कैशबैक मिल जाता था दोस्तों। इसमें पहले सिक्स मंथ तक थाउजेंड रुपीज़ तक मिल सकता था और उसके बाद सेवन फिफ्टी रुपीज़ मिलता था। दोस्तों two point five percent cashback category में बात करें तो सारे ऑनलाइन ट्रांजेक्शन जिसमें मिनिमम ट्रांजेक्शन टू थाउजेंड रुपीज़ से ऊपर होता था तो आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलता था। एक महीने में आपको मैक्सिमम सेवन फिफ्टी रुपीज़ तक का कैशबैक इस ऑफर में मिल सकता था, पर अब इसमें वो हटाकर फाइव परसेंट कैटेगरी में इसको मर्ज कर दिया गया है। लेकिन अब इसे टोटली चेंज कर दिया गया है, पूरा कंसेप्ट ही चेंज हो गया है। न्यू मिलेनिया फीचर में get five percent cashback on your favourite merchant जैसे कि Amazon, Book My Show, Cardfit, Flipkart, Myntra, Sony Liv, Swiggy, Tata Cliq, Uber, Zomato. यहाँ पे क्लियरली बोला जा रहा है कि इन सभी प्लेटफॉर्म पर आप डायरेक्ट मिलेनिया कार्ड से ट्रांजेक्शन करते हैं तो अब आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिलेगा। सबसे अच्छी बात, कोई भी इसमें कैपिंग नहीं है, कोई भी मिनिमम ट्रांजेक्शन का लिमिट नहीं है। मतलब आप एक रुपया भी ट्रांजेक्शन करोगे फिर भी आपको कैशबैक मिलेगा। पहले क्या था, मिनिमम टू थाउजेंड रुपीज़ का ट्रांजेक्शन करना पड़ता था तभी कैशबैक मिलता था। अभी क्या है, कोई भी ट्रांजेक्शन का मिनिमम लिमिट नहीं है, लेकिन कैशबैक में कैपिंग किया गया है। मैक्सिमम कैशबैक पर साइकिल थाउजेंड रुपीज़ है। मतलब महीने में एक बिल जनरेट होगा उसमें एक हज़ार रुपये तक का कैशबैक आपको मिलेगा इस कैटेगरी में। जितनी बार भी आप बिल जनरेट होगा मैक्सिमम थाउजेंड रुपीज़ तक का कैशबैक मिलेगा। लेकिन इस बार कंसेप्ट बहुत ही बेस्ट है। अमेजोन में शॉपिंग कर लो, इस कार्ड में फाइव परसेंट का कैशबैक मैक्सिमम थाउजेंड रुपीज़ मिल जाएगा, बेस्ट हो जाएगा आपके लिए। दोस्तों दूसरा एक परसेंट की कैटेगरी में क्या चेंज हुआ है, पहले क्या कोई भी ऑफलाइन ट्रांजेक्शन हो, चाहे वो पेटीएम वॉलेट लोडिंग हो, चाहे मर्चेंट पे हो या कोई भी ट्रांजेक्शन हो, एक्सक्लूडिंग फ्यूल को छोड़कर ऑफलाइन कोई भी ईएमआई भी हो, चाहे मैक्सिमम आपको सेवन फिफ्टी तक का कैशबैक मिलता था। इसमें भी मिनिमम ट्रांजेक्शन आपको हंड्रेड रुपीज़ का करना पड़ता था। लेकिन अब क्या है, मिनिमम ट्रांजेक्शन की लिमिट को हटा दिया गया है। मतलब अब कोई भी मिनिमम ट्रांजेक्शन हंड्रेड रुपीज़ वाला नहीं रहेगा। कोई भी ऑफलाइन जाकर ट्रांजेक्शन कीजिए, आपको एक परसेंट का कैशबैक मिलेगा ही मिलेगा। इस बार सेवन फिफ्टी की कैपिंग को भी हटाकर वन थाउजेंड रुपीज़ कर दिया गया है। पहले वन परसेंट के हिसाब से थोड़ा कम वैल्यू हमको मिलता था, पर अब एक परसेंट से अब ज़्यादा वैल्यू देखने को मिलेगा आपको। अब बात करते हैं दोस्तों कैशबैक पॉइंट की वैलिडिटी की। तो पहले कैशबैक पॉइंट की वैलिडिटी एक साल तक ही थी, मतलब अगर आपको एक कोई कैशबैक मिला है तो आपको एक साल के अंदर रिडीम नहीं करेंगे तो एक्सपायर हो जाएगा, उसके बाद वो कैशबैक रिवार्ड आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अब उसको बढ़ाकर दो साल कर दिया गया है, यानी कि अब आप दो साल तक रिडीम नहीं करते तो कैशबैक लैप्स नहीं करेगा और दो साल के अंदर कैशबैक आप कभी भी रिडीम कर सकते हैं। माइलस्टोन बेनिफिट के बारे में बात करें तो मिलेनिया कार्ड में पहले फर्स्ट ईयर तक आपको हर क्वार्टर में एक लाख या उसके ऊपर स्पेंड करने पर थाउजेंड रुपीज़ का गिफ्ट वाउचर मिलता है। यानी ये बेनिफिट सिर्फ पहले साल मिलता था, बाद में सेकंड ईयर में ये नहीं मिलता था। लेकिन अभी नया बेनिफिट आने के बाद हर साल आपको ये बेनिफिट मिलेगा। मतलब हर साल आपको एवरी ईयर एक लाख या उसके ऊपर स्पेंड करने पर एक हज़ार रुपये का बोनस गिफ्ट वाउचर मिलेगा। मतलब एक साल में चार हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर ले सकते हैं आप मैक्सिमम। दोस्तों एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि ये कार्ड से अगर आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ तक नाइन्टी डेज में स्पेंड करते हो तो ये कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री हो जाएगा अगर आपने नया कार्ड लिया तो। इसके लिए एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है जिसमें बताया है कि एचडीएफसी का लाइफ टाइम फ्री कार्ड कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं। दूसरा, अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का ट्रांजेक्शन करना है बिना कुछ खर्च किए हुए तो दूसरा वीडियो ये पर ऐप पे बनाया है जहां पर आप क्रेडिट कार्ड से कुछ अर्न भी कर सकते हैं और फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ खर्च हो जाएंगे आपके और कार्ड लाइफ टाइम फ्री भी हो जाएगा। इसका लिंक भी मैं नीचे वीडियो के नीचे दे रहा हूँ। दोस्तों रिवार्ड रिडेम्पशन के बारे में जो अपडेट आया है उसके बारे में बात करें तो पहले मिलेनिया कार्ड पर पच्चीस सौ पॉइंट चाहिए था रिडीम करने के लिए, पर अभी मात्र मिनिमम 500 पॉइंट होगा तो भी आपको उसको रिडीम कर पाएंगे। तो दोस्तों बहुत ही बेस्ट है, 2500 रिवार्ड पॉइंट करने का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। बहुत बार तो 2500 एक साल में पूरा ही नहीं हो पाता था, जो भी बचे कुछ पॉइंट थे वो भी लैप्स हो जाते थे। अभी तो रिवार्ड रिडीम करने का भी 500 कर दिया गया है और रिवार्ड की वैलिडिटी भी दो साल के लिए बढ़ा दिया गया है। फ्यूल के बेनिफिट पर कोई चेंजेस नहीं हुआ है। पहले जैसे एक परसेंट फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलता था वो भी आपको अभी भी मिलेगा। दोस्तों डोमेस्टिक एयरपोर्ट लॉन्च की बात करें तो वहां पर भी बेनिफिट सेम है, पर ईयर आपको एट कम्प्लीमेंट्री लॉन्च एसेस मिल जाएगा। दूसरा दोस्तों कार्ड की फीस वन थाउजेंड प्लस जीएसटी, उसमें भी कोई चेंजेस नहीं हुआ, वो सेम है। दोस्तों मिलेनिया कार्ड पर जो चेंजेस होने वाला था मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा है और बहुत ही जरूरी भी था। बस इसमें एक ही नेगेटिव चीज हुई है कि मिलेनिया कार्ड पर पहले हम लोगों को 2.5% का एक कैशबैक कैटेगरी देखने को मिलता था, हम लोगों को अब वो देखने को नहीं मिलेगा। दूसरा सबसे अच्छा बेनिफिट ये हुआ है कि अमेजन, Flipkart और सिलेक्टेड मर्चेंट पर डायरेक्टली आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिल जाएगा। और अगर आप स्मार्ट बाई पोर्टल को यूज करेंगे तो वहां पर भी आपको एक्स्ट्रा अप टू फाइव परसेंट तक का कैशबैक एक महीने में थाउजेंड रुपीज तक आपको वहां से मिल जाएगा। दोनों अलग अलग कैटेगरी के हैं। तीसरा कैटेगरी वन परसेंट वाली कैटेगरी है जिसमें थाउजेंड तक का कैशबैक मिल जाएगा। तो टोटल थ्री कैटेगरी हो गया है। बहुत ही अच्छा अपडेट था मेरे ख्याल से। दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था। कमेंट करके बताना आपको ये अपडेट कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर चैनल में नए हो तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.